कि अग्णा के द्वारा थालाई भी फिल्म का प्रोमोशन के जाएगा कपिल शर्मा शो में आए जानते हैं इसकी पूरी वारदात वॉलीवूड एंटीडी 24 प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल और अपकमिंग वीडियोज अलो दोस्तों वॉलीवूड एंटीडी 24 में आपका स्वागत है अब ने दोस्तों बताते कि वॉलीवूड की कुईन कंगना रनावत इन दुनों अपनी आगामी फिल्म थलाई भी को लेकर काफी सुर्ख्यां बटो रही हैं बीते दिनों में कंगना की फिल्म तो थेटर में ना मिलने के कारण अब इन तरी काफी नाराज थी लेकिन सेनेवा घर मालिकों के साथ बातचीत से ये मालू हुआ है कि कुछ हद तक सुलज गया है मामला अब कंगना की फिल्म प्रमोशन वो कंगनार अनोत जल्द ही अब मज़िदार टेलिविजन के सबसे मज़िदार चर्चित शो में फिल्म का प्रमोशन करने पहुच रही हैं ये शो कोई और नहीं वलकि दाक का पिल्शर्मा शो है छोटे परदे पर सबसे चर्विद चर्चित कॉमेडी शो दाक क फिल्म्स का प्रोमोशन करने आते हैं इसी कड़ी में कंगना लुनावत भी अपने आगामे फिल्म थलाईवी थलाईवी के प्रोमोशन के लिए इस शो में शामिल होने वाली है कंगना ने इस वारे में खुद ही सोशल मीडिया के जरी बताया है दा कपिल शर्मा शो में थलाईवी को प्रोमोट करने के लिए तैयार हूँ दोस्तों बतादे कि कंगना ने जो तस्वीर शेयर की है इसमें वो मास्टर्ड एलो रंग की साड़ी पहनी हुई है कंगना ने इस साड़ी के साथ साउथ इंडियन लुप केरी किया है पीले रंग की साड़ी में गोल्डन एबराइडरी की वार्डन है जो इनकी खुबसूरती को और निकार रही है इसके साथ ही कंगना ने ट्रेडिशनल इस्टिमेंट्स जोलरी का भी पहनावा किया है वहीं उनके पास अपने लुप को जरी किया है जिन में वेह दो खुबसूरत नजर आ रही है कंगना रोन हैँ ने फैंस機 भी तस्वीरों के साथ में अपनी तस्वीर शेयर किया है इन तस्वीरों को देखकर उनकी तारीफ करने से खुद को नहीं रूक पा रही है बता दे कि कंगना रॉनौट की फिल्म थलाईवी 10 सितंबर को सिनेमा घरों में रिलीज होने जा रही है कंगना इस फिल्म के प्रमोशन में लगातार जुटी हुई है फेलहल फिल्म तमिल और तेलगू में भी है और वहाँ पर सिनेमा घरों में लगेगी बहें 24 सितंबर को इसका हिंदी संस्क्राइड नेट्फिलिक्स फर रिलीज किया जाएगा दोस्तो फिल्म बेहत खास है कंगना रनावंत के द्वारा निभाया गया इसमें किरदार बेहत रोचक और तत्त पून है दोस्तो बता दे किंगना की फिल्म 10 सितंबर को सिनेमा घरों में रिलीज होगी अगर हम नेटफिलिक्स फूर बात करें तो नेटफिलिक्स फर 24 सितंबर को इसका हिंदी संस्क्राइड किया जाएगा और उसके बाद में ये नेटफिलिक्स फर अप्लोड की जाएगी दोस्तों फिल्म बेहद रोचक तक्तियों के साथ में बनाई गई है इसका शूट लगवग चार से पांच महिनों में कुट किया गया था और कंगना के लिए एक बहुत ही कह सकते हैं कि कंपुटिशन के तोर पर यह यूं कहें कि उनके लिए बहुत बड़ा चेलेंज बन गया था इस करेक्टर को निभाना और इस करेक्टर की आदाएगी को दिखा पाना लेकिन कंगना ने वाखोगी इस करेक्टर को जिया और फिल्म को एक बड़ी सफलता हासिल की थलाईवी दोस्तों बतादे कि ये तेलगू शब्द है और तमिल तेलगू के दोरा मिक्स किया गया है थलाईवी और इस थलाईवी फिल्म में कंगना ने जबरदस्त अभने कर एक अलग चाप छोड़ी है कंगना इसमें जोरो पर अपने प्रमोशन के लिए लगी हुई है उनका मानना है कि इस फिल्म का प्रमोशन कर वो अपने फैंस को बताना चाहती है कि इस फिल्म के लिए वो क्या क्या कर सकती है और फैंस से वो यही बोलती है कि इस फिल्म को जरूर देखेगा ये बेहद पंगना की खास फिल्म है और बहुत तीर हो चके है तो दोस्तों वीडियो कैसे लगा अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजेगा तमेंट करके हमें जरूर बताएगा चलिए मिलते हैं धन्यवाद कि अधने लगा वालेवार एडिड टूट्वर ब्लीज श्राइब टूनल पर अधर में विडियो श्राइब।